जलवायु परिवर्तन के असर से बचाव, Climate Smart Agriculture. नमस्ते दोस्तों, Green TV के आज के इस वीडियो में बात करेंगे Climate Smart Agriculture की। खाद्यान्न सुरक्षा के लिए खेती की कई आधुनिक पद्धतियों के बारे में आपने सुना होगा, जिन्हें अपनाकर आने वाले समय में खाद्यान्न आपूर्ति संभव है। लेकिन क्या आपने Climate Smart Agriculture के बारे में सुना है? अगर नहीं तो चलिए आज विस्तार से खेती के इस नए दृष्टिकोण पर बात करते हैं। धरती पर बदलती जलवायु का मिजाज खेती और किसान के अस्तित्व के लिए संकट पैदा कर रहा है। ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है कि कैसे जलवायु परिवर्तन के अनुकूल खेती को सक्षम बनाया जाए, खाद्यान्न उत्पादन के साथ-साथ खेती से होने वाली आय में भी इजाफा किया जाए और साथ ही हमारे प्राकृतिक संसाधन जैसे फसली भूमि, पशुधन, वन और मत्स्य पालन के प्रबंधन का प्रावधान हो। देश में Climate Smart Agriculture विकसित करने की ठोस पहल की गई है और इसके लिए राष्ट्रीय स्तर की परियोजना भी लागू की गई है। ये परियोजना खाद्य सुरक्षा और जलवायु परिवर्तन की परस्पर चुनौतियों का सामना करने के लिए बनाई गई है। इन चुनौतियों में पहली है प्रोडक्टिविटी और इनकम, यानी उत्पादकता और आमदनी को बढ़ाना। दूसरा है क्लाइमेट चेंज के अनुकूल होना और तीसरा जलवायु परिवर्तन को कम करने में अपना योगदान देना। किसान को खेती के इस दृष्टिकोण को बारीकी से समझने और अपनाने की जरूरत है, यानी किसान खेती में सिर्फ अपनी जेब का हित न देखकर पर्यावरण और प्रकृति के हित को ध्यान में रखे। जैसे Climate Smart Agriculture में हर फसल लेने के बाद खेत जोतना और बचे हुए फसल अवशेषों को हटाने की मनाही है। अमूमन किसान क्या करता है, फसल काटी और फसल अवशेष स्वाहा, और अगली फसल के लिए खेत की जुताई, जो कि खेत की मिट्टी को बीमार करता है। इसके ठीक उलट जुताई न करने से मिट्टी में पानी और पोषक तत्वों को रोकने की क्षमता बढ़ती है। फसल अवशेषों को नष्ट करने की बजाय खेत में छोड़ने से खाद की खपत भी कम होती है। इसके अलावा जुताई नहीं करेंगे तो डीजल भी बचेगा और प्रदूषण पर अंकुश लगेगा, वो अलग। खेती में पानी की खपत अंधाधुंध होती है। बीते कुछ सालों में भूजल स्तर इतनी तेजी से गिरा है कि अगर पानी का संरक्षण नहीं किया गया तो खेती के लिए भी जल संकट एक विकराल समस्या बन सकता है। धान की खेती में पानी की सबसे ज्यादा खपत होती है, जिसे कम करके भी धान की अच्छी पैदावार संभव है। कई तरीके भी विकसित किए गए हैं, जैसे नर्सरी में पौध तैयार करके उसे रोपने की बजाय अगर सीधे धान बोएं तो इससे एक तो 25% पानी बचेगा, दूसरा मीथेन गैस का उत्सर्जन होगा, उसमें भी कमी आएगी। धान की खेती में पानी की खपत को कम करने के उद्देश्य से बीते कुछ सालों से हरियाणा के करनाल में रिसर्च भी चल रही है।
Climate smart agriculture model के तहत सब सरफेस ड्रिप इरिगेशन से धान, मक्का और गेहूं की फसल लेने का सफल प्रयोग करनाल स्थित केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान में हो रहा है। इस प्रयोग में पानी की खपत 50 फीसदी और लागत 20 फीसदी तक कम दर्ज की गई है। धान की खेती में 50 प्रतिशत तक पानी की बचत का ये प्रयोग देश में पहली बार किया गया है। Sub surface drip irrigation drip irrigation का ही एक आधुनिक ढांचा है। सामान्य ड्रिप इरिगेशन में जहां पानी की पाइपलाइन जमीन या मेड़ के ऊपर लगाई जाती हैं, वहीं sub surface drip irrigation system में ये पाइपलाइन जमीन की सतह से नीचे थोड़ी गहराई पर बिछाई जाती हैं। सिंचाई की इस नई पद्धति से धान, मक्का और गेहूं में पानी की खपत तो कम होती ही है, साथ ही उर्वरकों की मात्रा भी कम देनी पड़ती है। केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान के वैज्ञानिकों का कहना है कि भविष्य में पानी की चुनौतियों को देखते हुए ये तकनीक देश के लिए काफ़ी कारगर साबित होगी। कई देशों में सिंचाई की इस पद्धति को अपनाकर किसान खेती में 50 से 70 फीसदी तक पानी की बचत कर भी रहे हैं और अब भारत में इस पद्धति से सिंचाई कर धान की खेती की जा रही है और धान की खेती में पानी की खपत को घटाने की ये कोशिश सफल भी रही है। देश के अलग-अलग हिस्सों में कुछ किसान सिंचाई की इस आधुनिक पद्धति से वाकिफ भी हैं, लेकिन ज़रूरत है सभी किसान आधुनिक तकनीकों के फायदे को समझें और उन्हें अपनाएं और खेती और पर्यावरण को बदलती जलवायु से बचाएं। क्योंकि दोस्तों ये तो साफ है कि क्लाइमेट चेंज यानी कि जलवायु परिवर्तन के चलते आने वाले सालों में खाद्यान्न की आपूर्ति इंसान को भारी संकटों में डाल सकती है। इससे फसलों की उपज में तो कमी आएगी ही, पशुधन भी प्रभावित होगा, जंतुओं की सेहत में भी गिरावट आएगी, बीमारियों का फैलाव भी बढ़ेगा और समुद्रों पर निर्भर समुदायों की आजीविका भी प्रभावित होगी। यानी चौतरफा खाद्यान्न संकट, नतीजा खेती की आय घटेगी और गरीबी बढ़ेगी, भोजन लोगों की पहुंच से दूर होता जाएगा, पोषण का स्तर गिरने लगेगा। भविष्य के इन खतरनाक अंदेशों को हकीकत के धरातल पर उतरने से रोकने के लिए जरूरी है कि हम आज ही जागरूक हो जाएं और अपने-अपने स्तर पर जो कर सकते हैं वो करें। धरती का शायद ही कोई ऐसा भाग होगा जो जलवायु परिवर्तन के असर से अछूता हो, लेकिन किसान इसके असर से सबसे ज़्यादा प्रभावित हो रहा है। और भारत का किसान इसलिए क्योंकि हमारे देश की अधिकतर खेती मौसम पर आधारित है, इसीलिए मौसम की हर करवट खेती को आहत करेगी और टीस किसान को होगी। ऐसे में ज़रूरी है कि किसान को ये मालूम हो कि इस समस्या को अपने स्तर पर किसान खुद कैसे सुलझा सकता है। खेती के हर काम में जैसे जुताई, बिजाई, रोपाई, सिंचाई, खाद उर्वरक देना, ऐसे तमाम कार्यों में किसान को ये ध्यान रखना होगा कि इनका पर्यावरण पर कोई नकारात्मक असर हुए बिना वो कैसे एक स्वस्थ फसल ले सकता है।
आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा और कृषि से संबंधित जानकारियों के ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए तुरंत हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अलग-अलग विषयों पर बने Green TV के वीडियोस को देखें, प्रकृति की जानकारियों का लाभ उठाएं, कृषि की जानकारियों को समझें और दूसरों से भी इन्हें साझा करें ताकि जनमानस में इस क्षेत्र के प्रति जागरूकता और बढ़े और प्रकृति को प्राकृतिक संकटों की मार से बचाने में हम सबल हो सकें। नमस्कार। कृषि और किसान सशक्तिकरण की इस मुहिम को सफल बनाने में आप भी Green TV को सहयोग कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पर जाकर दिए गए लिंक पर क्लिक करिए, Paytm करें, NEFT और Credit Card के माध्यम से भी आप Green TV को सहयोग कर सकते हैं।